siwan जिला के मैरवा रेलवे स्टेशन के रैक पॉइंट माल गोदाम के समीप एक गड्ढे से एक युवक का शव पुलिस ने बरामद किया है। लगातार दो दिनों से शव मिलने से आसपास के क्षेत्रों में भय का माहौल कायम है। स्टेशन मास्टर के सूचना पर थाना प्रभारी दलबल के साथ घटना स्थल पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए siwan सदर अस्पताल भेज दिया। शव देखने से मृतक के कमर पर चाकू मारने का निशान देखा गया है। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि उसकी हत्या कर साक्ष्य छुपाने के लिए रैक पॉइंट पर शव को फेंक दिया गया है। मृतक का उम्र लगभग 22 वर्ष के आसपास बताया जा रहा है। हालांकि मृतक की पहचान नहीं हो पाया है। पुलिस की जांच में आसपास में कुछ भी बरामद नहीं हुआ है। बताया जाता है कि सुबह शौच करने गए लोगों ने गड्ढे में एक युवक का शव को देखा और शोर मचाया, जिसके बाद स्थानीय लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। स्थानीय लोगों ने बताया कि मृतक के शरीर पर कोई कपड़ा नहीं था। कमर में चाकू लगने से वह खून से लथपथ हो गया था। इस संबंध में थाना प्रभारी प्रमोद शाह ने बताया कि एक अज्ञात युवक का शव बरामद किया गया है। शव का पहचान नहीं हो पाया है। पुलिस शव की पहचान करने में जुटी हुई है।